हेलो एवरीवन, मैं हूं ravishankar singh और मेरे साथ है मिस्टर love gupta, और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं SSC CGL tier 3 के बारे में, जो कि पेपर 19 मार्च को हुई थी। आज हम लोग उसकी analysis करने वाले हैं।
सो, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, tier 3 में SSC ने इंटरव्यू हटा के डिस्क्रिप्टिव टेस्ट ला दिया है CGL के लिए, जिसके अंदर एसे राइटिंग और लेटर राइटिंग है। 250 वर्ड्स का एसे लिखना है और 150 वर्ड्स के अंदर आपको एक लेटर लिखना है, और उसके बेसिस पे आपको 100 मार्क्स में से मार्क्स मिलेंगे जो कि आपके फाइनल मेरिट लिस्ट में काउंट होंगे।
बिल्कुल, ये इस बार की नई चेंजेस है जो 2016 में इंट्रोड्यूस हुई थी फॉर द फर्स्ट टाइम, इसलिए काफ़ी तरह की कन्फ्यूजन थी इसके बारे में, काफ़ी तरह की अनएक्सपेक्टेड बातें थी कि क्या आ सकता है क्या नहीं आ सकता है। तो इसके बारे में काफ़ी एक्सपेक्टेशंस थी डिफरेंट डिफरेंट। फॉर एग्जांपल मैं बता दूं, एसे राइटिंग को लेकर काफ़ी एक्सपेक्टेशन थी कि यूपीएससी टाइप की एसेज आएंगी जीएसटी के बारे में, या फिर स्वच्छ भारत अभियान एक्सेट्रा या मेक इन इंडिया, ये सब टॉपिक्स आएंगे।
या मेक इन इंडिया, बट आखिरी में वहाँ पर आया भूकंप और सब लोग, सब कोचिंग सेंटर, सब बच्चे हिल गए वहाँ पर, क्योंकि जो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था ऐसा टॉपिक आया, that what you should do in case of an earthquake for your own safety and what you should not do. और लेटर भी जो आया वो इनफॉर्मल था, किसी ने एक्सपेक्ट नहीं करा था कि इनफॉर्मल लेटर आएगा।
एग्जैक्टली, uh, सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स वालों ने फॉर्मल लेटर पे ही स्ट्रेस किया था। इवन इनफॉर्मल का फॉर्मेट भी नहीं बताया कई लोगों ने, जबकि इस बार लेटर इनफॉर्मल आ गया।
इस वजह से काफ़ी बच्चों को तो ये तक दिक्कत हुई। कुछ लोग सब्जेक्ट लिखी है इनफॉर्मल लेटर के अंदर, कुछ लोग your sincerely लिखी है एंडिंग करते हुए, क्योंकि जो उनको सिखाया गया वो, वो चीज़ लिख के आए। अब इनफॉर्मल लेटर के अंदर ना सब्जेक्ट होता है, ना ही your sincerely लिखते हैं, वहाँ पर योर्स लविंगली लिखते हैं। और सेंडर्स एड्रेस होता है उसके अंदर, रिसीवर्स एड्रेस नहीं होता है। ये भी काफ़ी लोगों को नहीं पता था, तो वो लोग एज it is लिखे है।
एग्जैक्टली, तो आपका जो पेपर था वो इस बार के एक्सपेक्टेशन से काफ़ी डिफरेंट था। और एक्सपेक्टेशन में आ, ये, ये कहना चाहूँगा, वो एक्सपेक्टेशन नहीं, एक तरह का तुक्का था जो कि रीजनेबल था, क्योंकि आप फर्स्ट टाइम लिया जा रहा था, इसलिए किसी को पता नहीं था क्या आने वाला है। तो इस सिनेरियो में सबसे बेस्ट अप्रोच रहती कि आप हर तरह के एसे के लिए प्रिपेयर करके या हर तरह के लेटर के लिए at least preliminary level of preparation करके जाना ज़रूरी था।
तो सबसे पहले हम लोग मेरे ख्याल से डिस्कस कर लेते हैं जो दो टॉपिक्स आए उसके अंदर क्या चीज़ लिखी जा सकती थी और किस तरीके से उन चीज़ों को रिप्रेजेंट किया जा सकता था उस, उस आंसर शीट में। सो, सबसे पहला जो टॉपिक था वो यही था कि what you should do in case of an earthquake for your own safety and what you should not do.
एग्जैक्टली, ये काफ़ी बहुत सिंपल टॉपिक है, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें याद करने की भी ज़रूरत नहीं थी। मैक्सिमम चीज़ें आप कॉमन सेंस से लिख सकते थे, या फिर आप गवर्नमेंट जॉब्स के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके जीएस में ये पोर्शन कवर होगा ही होगा। ज्योग्राफी जब आप पढ़ोगे तो अर्थक्वेक्स, फ्लड्स एक्सेट्रा, ये सब जो नेचुरल डिजास्टर्स हैं उनकी बारे में आपको पढ़ाई करनी ही है। तो एसे की अप्रोच बेसिकली ये होनी चाहिए, चूँकि ढाई सौ वर्ड की थी तो आपको 25% कंटेंट में अपने इंट्रोडक्शन एंड कंक्लूजन ख़त्म कर देने होते हैं। तो फॉर एग्जांपल करीब 60 वर्ड हुए, इस इसमें आपको अपने इंट्रोडक्शन एंड कंक्लूजन पूरे कर लेने हैं।
और उसके बाद जो बॉडी ऑफ द लेटर के अंदर क्या क्या रखना है, क्या क्या नहीं रखना है, उसके लिए आपको जीएस की इंपॉर्टेंस पता लगेगी कि जीएस की इंपॉर्टेंस सिर्फ टायर वन तक नहीं है, tier 3 के अंदर भी जीएस का ऐसा टॉपिक उठा दिया उन्होंने कि उसके अंदर आप ज़रा से टेक्निकल हो जाते तो आपको काफ़ी अच्छे पॉइंट्स मिल सकते थे। जैसे कि कुछ पॉइंट्स होंगे जो सब लोगों ने लिखे होंगे कि आप ओपन स्पेस में चले जाइए, या फिर आप इलेक्ट्रिक जो, जो टूल्स, इलेक्ट्रिक जो इक्विपमेंट्स वगैरह होते हैं उससे दूर रहिए। बट कुछ ऐसे पॉइंट्स जो आप टेक्निकल ज़रा से हो जाएंगे वो आपको ज़्यादा मार्क्स फैच कर देते हैं। फॉर एग्जांपल आप एक पॉइंट ये लिख सकते थे कि जो जब अर्थक्वेक आता है उसके बाद जब आप ओपन फील्ड के अंदर या ओपन स्पेस के अंदर आप आ गए हैं तो एटलीस्ट ट्वेंटी मिनट्स तक आप वापस ना जाएं, क्योंकि प्राइमरी वेव्स के बाद सेकेंडरी वेव्स भी आती हैं जो मोर डेंजरस होती हैं, और उसके लिए अगर आप पंद्रह बीस मिनट बाहर ही वेट करेंगे तो वो बेटर रहेगा।
और एक और चीज़ इससे पता चलती है कि पहले जीएस लोग लूसेंट या इस तरह की ऑब्जेक्टिव बुक से प्रिपेयर करते थे, मगर अब इस टाइप के जीएस के लिए आपको subjective GS for example NCERT काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि एनसीईआरटी में ही आपको एसे के रूप में सारे कंटेंट समझाए हुए होते हैं। तो अगर आप एनसीईआरटी पढ़ोगे तो आपकी टीयर वन की जीएस भी कवर हो जाएगी और आपके tier 3 में अगर इस टाइप के टॉपिक्स आते हैं तो उसके आपको आंसर्स लिखने में भी काफ़ी आसानी मिलेगी।
तो सबसे पहले देख लेते हैं डूज़ क्या होने चाहिए जब एक आप अर्थक्वेक की सिचुएशन के अंदर हों। तो सबसे पहली चीज़ तो यही है कि अगर आप किसी क्लोज बिल्डिंग के अंदर हैं तो कोई भी हैवी ऑब्जेक्ट हो, जैसे कि कोई चेयर हो या कोई टेबल हो, उसको पकड़ के आप उसके नीचे चले जाइए और उसको कस के पकड़े रखिए। अगर आप ओपन स्पेस में हो तो ओपन स्पेस में कम से कम 20 मिनट तक रहें अर्थ अर्थक्वेक के बाद, क्योंकि हो सकता है कि ऐसा पॉसिबल है कि एस वेव्स जो हैं वो बाद में आए और वो ज़्यादा डैमेज करें। इसके अलावा आप ये कर सकते हैं कि अगर आप कोस्टल रीजन के अंदर हैं तो आप कोस्ट कोस्ट के पास जाने से बचें, क्योंकि उसके अर्थक्वेक के तुरंत बाद सुनामी भी आ सकती है। अगर आप माउंटेनियस रीजन के अंदर है तो हो सकता है कि अर्थक्वेक के तुरंत बाद लैंडस्लाइड आ जाए, या वर्स्ट केसेस के अंदर ऐसा भी हो सकता है कि वोल्केनिक इरप्शंस भी हो जाएं। और एक काम और आप ये कर सकते हैं कि जो एनिमल्स वगैरह होते हैं जिनको बांध के रखा होता है उनको आप खोल दें ताकि वो लोग अपनी खुद की भी जान बचा सकें।
डोंट्स में अगर हम देखें तो सबसे पहला आप ये करें कि आप किसी ऐसी जगह पर ना जाएं जहाँ पे इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स हों। उसके बाद आप लोग अगर भगवान ना करे कि बहुत बड़ा अर्थक्वेक आ जाता है तो आप अगर आप फंसे हुए हैं तो अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड बनाए रखनी है, क्योंकि रेस्क्यू ऑपरेशंस होते हैं तो रेस्क्यू ऑपरेशंस में जो रेस्क्यू टीम होती है उसको सिग्नल देने के लिए आपका आप, आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसको आप एक अच्छे नोट पे कंक्लूड भी कर सकते हैं कि ये नेचुरल कैलेमिटीज़ हैं, इसको रोक पाना is impossible for her for us. और इससे अगर बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए वो यही है कि हम इसे बच नहीं सकते, बस इसके इम्पैक्ट को कुछ प्रिकॉशंस और कुछ प्रिपेयर्ड अगर आपके पास टेक्निक्स होंगी उससे आप उसके इम्पैक्ट को कम ज़रूर कर सकते हैं। अगर कुछ लोगों की बात करें तो अगर हम इसको थोड़ा और आगे ले जाएं तो हम ये भी इंक्लूड कर सकते हैं कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं उनको आप अभी से इस तरीके से सेव करें कि ऐसे डिज़ास्टर की कंडीशन के अंदर आपके वो जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं वो आप अच्छे से आप उनको प्रेजेंट कर पाएँ, वो आप उनको खो ना दें, जिसके लिए डिजी लॉकर वगैरह की जो फैसिलिटी गवर्नमेंट लाई है आप उसका यूटिलाइजेशन कर सकते हैं।
तो लव लव ने काफ़ी अच्छी अच्छी पॉइंट्स बताई जो कि बेसिक पॉइंट्स के अलावा भी ये सब पॉइंट्स अगर आप मेंशन करोगे तो आपकी ऐसे काफ़ी अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग लेटर पे आते हैं। तो इस बार की लेटर की टॉप क्वेश्चन था कि एक भाई को अपने छोटे भाई के पास लेटर लिखना है जिसमें वो समझा रहा होता है कि क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं जो अभी हाल में कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम में इंट्रोड्यूस हुए हैं उसके बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको पैटर्न मालूम होना चाहिए था कि कैसे आप इनफॉर्मल लेटर लिखा जाता है। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, एक बार आप देखे होते तो आप इजीली कर दिए होते। सेकंड है कंटेंट में क्या दे सकते हैं, तो ये काफ़ी कॉमन टॉपिक थी। जानबूझकर SSC ने ऐसी क्वेश्चंस नहीं डाली है जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत हो, आपको बहुत ज़्यादा स्टडीज़ की ज़रूरत हो। ये सारी काफ़ी कॉमन सेंस की ही चीज़ें दी हुई हैं। तो आपके लेटर में भी आपने क्वेश्चन वही पूछी गई जो कि आप पिछले एक साल से डिस्कस करते आ रहे थे कि 2016 का जो कंप्यूटर बेस्ड हुआ उसके क्या फ़ायदे हुए, क्या नुकसान हुए।
ये बात बिल्कुल सही कही रवि ने कि अगर आप SSC का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो और ऑनलाइन एग्ज़ाम दे रहे हैं जो SSC ने अभी हाल ही में चालू किया है, तो आपको एटलीस्ट ये तो पता होना चाहिए कि उसके बेनिफिट्स क्या हैं, उसके डीमेरिट्स क्या हैं, क्योंकि आपने उस एग्ज़ाम को फेस किया है और आपको ये भी पता है आपको कहाँ कहाँ उस चीज़ को लेके प्रॉब्लम हुई है और किस किस चीज़ में आपको लगा कि हाँ ये पिछले पैटर्न से अच्छा था। सो, अगर आपके अकॉर्डिंग देखा जाए तो क्या क्या चीज़ें ऐसी थी जो जिससे बेनिफिट मिल सकता है इसमें ऑनलाइन एग्ज़ाम से?
हाँ, तो इसमें तीन चार चीज़ें जो काफ़ी बेसिक थी जो मेंशन की जा सकती थी। फर्स्ट ऑफ ऑल कि चूँकि सारी एग्ज़ाम्स पूरी दुनिया हमारी डिजिटल होती जा रही है तो ये एक नेचुरल स्टेप था एग्ज़ाम को भी डिजिटल करने के लिए, ऑनलाइन करने के लिए। सेकेंड है कि इसमें पेन एंड पेपर का यूज़, हम लोग जैसे इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं तो पेन एंड पेपर के यूज़ से हम लोग हट रहे हैं और मोर एंड मोर डिजिटल से काफ़ी ईजिली एग्ज़ाम भी कंडक्ट होता है, काफ़ी जल्दी जल्दी रिजल्ट्स भी हो सकते हैं, पेपर वाले में काफ़ी टाइम लग जाता है एक्स्ट्रा।
और आप ये पॉइंट्स भी डाल सकते थे कि इसकी वजह से जो एग्ज़ाम है वो जल्दी कंडक्ट होंगे, उनका रिजल्ट जल्दी आएगा। और अगर एक कैंडिडेट के नज़रिए से देखें तो आपको इसमें ये बेनिफिट भी मिलता है कि जब आप ऑनलाइन एग्ज़ाम दे रहे होते हो तो आपको एक्स्ट्रा टाइम मिलता है, आपको ओवल्स फिल नहीं करने तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए एक्स्ट्रा टाइम मिलता है। और एक रिलायबिलिटी भी बढ़ती है कि आप जो एग्ज़ाम दे रहे हैं उसके अंदर कोई भी किसी भी तरह की माल प्रैक्टिस या करप्शन नहीं हो रही है। और इसके डीमेरिट्स की अगर बात की जाए तो आप क्या पॉइंट्स रखना चाहेंगे इसमें डीमेरिट्स में?
डीमेरिट्स फर्स्ट ऑफ ऑल तो डीमेरिट थी अनफैमिलियरिटी। कई बच्चों ने पहली बार एग्ज़ाम दिया तो उन्हें मालूम नहीं था किस तरह अप्रोच करना है, वो कोऑर्डिनेट करने में उन्हें काफ़ी प्रॉब्लम हुई पेपर और कंप्यूटर के बीच में। पहले तो वही पेपर पे आपके क्वेश्चंस भी है और वहीं पे आपको सॉल्यूशंस भी बनाने। नंबर टू है काफ़ी टेक्निकल प्रॉब्लम्स भी हो सकती थी और हुई भी, जो आपके कभी इंटरनेट कनेक्शन चला जाता था, ठीक, कभी टाइमिंग की इशू हो जाती थी एक्सेट्रा।
एक पॉइंट आप इसमें ये भी डाल सकते हैं कि कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर काफ़ी देर तक नज़र बनाए रखना इज़ not that easy, तो अगर उसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक्स देंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, लेकिन अगर किसी ने मॉक्स ना दिए हो तो वो उतनी ईजिली कंसंट्रेशन नहीं बना पाएगा उस कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो ये डीमेरिट्स थे,
तो हमने क्वेश्चंस को डिस्कस कर दिया, आप क्या सॉल्यूशंस यहाँ पे दी, दे सकते थे, जिन्होंने ये पेपर दिया है वो मैच कर सकते हैं कि अगर इस टाइप से उन्होंने पॉइंट कवर किए हुए हैं तो फिर उनको उनको अच्छे मार्क्स आएंगे। अब आ जाते हैं कि इस तरह के पेपर को देख के क्या कंक्लूजन निकाला जा सकता है और क्या अप्रोच बनाया जा सकता है 2017 में जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगी उसके लिए। तो फर्स्ट कंक्लूजन तो हमने आप लोगों के साथ डिस्कस किया कि जीएस जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो गई है।
काफ़ी इंपॉर्टेंट पर।
अभी आपको मान के चलना है कि 50 मार्क्स की जीएस न होके अब 100 मार्क्स की हो गई है, क्योंकि वो ऐसे भी एक तरह का जीएस ही पूछ रहा है। सेकेंड है आपको जीएस के लिए एनसीईआरटी की वेटेज बढ़ गई है, सब्जेक्टिव प्रिपरेशन की वेटेज बढ़ गई है। थर्ड पॉइंट ये है कि ऐसे जो है वो आपको रट के नहीं जाना है, क्योंकि आप ऐसे वैसे भी रटने वाली चीज़ें नहीं होती, क्योंकि हज़ार दो हज़ार टॉपिक्स में से कुछ भी आ सकती हैं। तो यहाँ पे आपको 20 ऐसे रट के जाओ, इससे बेटर है आप 200 ऐसे पढ़ के जाओ।
और एक पॉइंट और है जो हम देखें इसके अंदर, तो आपके लैंग्वेज के ऊपर कमांड होनी काफ़ी काफ़ी अच्छी कमांड होनी काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि चाहे वो हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, कुछ लोगों को लगता है कि अगर हम हिंदी में ऐसे लिखेंगे तो हमें ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, या फिर अगर हम लोग हिंदी में ऐसे लिखेंगे तो हम काफ़ी ईजिली ऐसे लिख पाएंगे, जबकि ऐसा नहीं है, क्योंकि हिंदी के अंदर हम लोग काफ़ी ऐसी मिस्टेक्स करते हैं जो हमें खुद नहीं पता लगती कि मात्रा कहाँ लगानी है, वो आ का डंडा और अंक की बिंदु कहाँ लगानी है, वो काफ़ी लोग भूल जाते हैं।
और फॉर एग्ज़ाम्पल इवन आप भले सोच रहे हो लेकिन कभी-कभी हिंदी में लिखने में आप अटक जाओगे कि कौन सी वर्ड यूज़ करनी है। फॉर एग्ज़ाम्पल इंग्लिश में हम लोग आसानी से सोच लेते हैं एडजस्ट करना है। अब एडजस्ट करना अगर आपको लिखना है हिंदी में तो आप कैसे लिखोगे? काफ़ी डिफ़िकल्ट वर्ड्स हो जाती हैं हिंदी में, जो हम लोगों को एक्सपेक्टेशन नहीं, हम लोगों को लगता है कि हिंदी तो पढ़ी हुई है वो आराम से हो जाएगी।
तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप हिंदी में ना लिखें या फिर इंग्लिश में ना लिखें, इसका मतलब ये है कि आप उस लैंग्वेज में लिखें जिसमें आप कंफर्टेबल हैं, और ये ना सोचें कि दूसरी लैंग्वेज वालों का ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे या मैंने इस लैंग्वेज में नहीं लिखा तो मेरे हो सकता है पॉइंट्स अच्छे ना बने। आपके व्यूज़ अच्छे होने चाहिए और उसको आप अच्छे से रिप्रेजेंट कर पाए, उसके लिए लैंग्वेज के ऊपर कमांड होनी काफ़ी ज़रूरी है।
इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा, जहाँ तक कि मुझे फील हुआ कि अगर आपकी हिंदी पे बहुत अच्छी कमांड है तो ही हिंदी में लिखें।
हम्म।
इवन इस केस में हिंदी मोर डिफ़िकल्ट है क्योंकि इंग्लिश की तो आप प्रिपरेशन ऐसे भी पूरे साल कर ही रहे हो, तो अगर आप उसी में थोड़ी सी अगर आप राइटिंग प्रैक्टिस भी कर लोगे तो आपकी ग्रामर में भी हेल्प होगा और आप डिस्क्रिप्टिव पेपर में भी उसे लिख पाओगे।
हम्म।
इसलिए मेरा सजेशन है कि अगर आपकी इंग्लिश थोड़ी भी डिसेंट है तो आप कोशिश करो इंग्लिश में ही डिस्क्रिप्टिव पेपर देने की। अगर हिंदी में देना चाहते हो तो उसके लिए कमांड होनी ज़रूरी है।
और जैसा रवि ने कहा कि आप प्रैक्टिस खुद से भी कर सकते हैं, आप जब टायर वन और टायर टू के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आप एक काम कर सकते हैं कि इंग्लिश में आप डेली की डेली कुछ ना कुछ एक पैराग्राफ लिख लें, 200 वर्ड्स का, 250 वर्ड्स का, फिर उस पैराग्राफ पैराग्राफ को खुद ही चेक करें कि उसके अंदर क्या ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं, तो आपको पता लगेगा आपने कितना सीखा। इससे आपको सिर्फ tier 3 के लिए नहीं, टायर वन और टायर टू में इंग्लिश में भी हेल्प मिलेगी।
एग्जैक्टली, इवन मैंने भी अपने स्कूल लाइफ में मेरे जो इंग्लिश के टीचर थे उन्होंने पर वीक पाँच पैराग्राफ हमें लिखने को दिया करते थे कि आप per day Monday to Friday लिखो, सैटरडे को कॉपी सबमिट करो और मंडे को वो चेक होके मिलती थी विथ एरर्स। तो स्टार्टिंग में तो काफ़ी एरर हुआ करते थे, मगर धीरे धीरे जब वो करेक्ट होके कॉपी मिलती थी तो ऑटोमेटिकली एरर्स कम हो गए और इवन वोकेबलरी और सेंटेंस मेकिंग की स्किल भी काफ़ी इम्प्रूव हो जाती है। तो जैसे लव ने बताया, आप बिल्कुल हर दिन एक पैराग्राफ लिखने की कोशिश करें डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में। इससे आपकी ग्रामेटिकल पोर्शन भी इम्प्रूव होगी, आपको एरर वगैरह कैच करने में भी और क्लॉज टेस्ट फिल करने में भी ईजी होगी और आपकी डिस्क्रिप्टिव में तो हेल्प होगी ही होगी।
और इस चीज़ को अब से समझ लें कि जीएस की कितनी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि ये SSC है, ये किसी भी टॉपिक की इंपॉर्टेंस कम नहीं होने देता है। सो जीएस की इंपॉर्टेंस इसने tier 3 में बढ़ा दी, और इससे आपको पता लगता है कि आपकी tier 3 की तैयारी कोई सेपरेटली नहीं होती है कि आप कहीं जाके क्लासेस कर लें। और उस क्लासेस में मैंने काफ़ी ऐसे भी मेरे फ्रेंड्स थे जिन्होंने कहीं क्लासेस की थी और उनको इनफॉर्मल लेटर का फॉर्मेट तक नहीं बताया था। वो तो शुक्र है मैंने लास्ट डे एग्जाम से एक दिन पहले उनसे कहा कि एक बार एटलीस्ट इनफॉर्मल लेटर का पैटर्न तो देख लीजिए, उसका फॉर्मेट तो देख लीजिए, उसके अंदर क्या होता है क्या नहीं। सो उनको काफ़ी उससे हेल्प मिली, क्योंकि आपको ये पता लग जाता है उसके अंदर रिसीवर्स एड्रेस नहीं आना है, तो आपके कम से कम कुछ तो मार्क्स बचे वहाँ पर। अगर आप लिख देंगे तो उसको आप मार्क्स लूज़ कर जाएंगे वहाँ पे।
एक चीज़ मैंने और भी नोटिस की कि इस बार के पेपर में टाइम काफ़ी सफिशिएंट था।
हम्म।
एक एसे लिखने में और एक लेटर लिखने में एक घंटे का टाइम काफ़ी सफिशिएंट है। तो यहाँ पे एक बात आ जाती है कि आपको याद करके जाने की एसे या लेटर्स ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी लैंग्वेज पे कमांड है, आप सोच के लिख सकते हो, तो आप इजीली आराम से सोच सोच के वो पेपर कंप्लीट कर सकते हो। इसलिए जैसे मैंने पहले बताया कि आप 20, अ, एसेज रटो मत, 200 एसेज पढ़ के जाओ, क्योंकि आप अगर आपने पढ़ा भी हुआ है तो वहाँ पे आराम से आप सोच सोच के लिख सकते हो।
तो रवि सही कह रहा है कि आप ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, क्योंकि उस, उससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा व्यू पॉइंट्स मिलते रहेंगे। और जहाँ तक लेटर की बात है, मेरा ये मानना है कि एटलीस्ट जब आपका tier 2 हो जाए तो एटलीस्ट एक लेटर आप डेली लिखिए, ताकि आपको फॉर्मेट का पता लगता रहे कि फॉर्मेट सही है या नहीं आपका। और सिर्फ फॉर्मल लेटर्स के ऊपर ध्यान ना देके इनफॉर्मल लेटर्स के ऊपर भी ध्यान दीजिए, और सिर्फ करंट अफेयर्स पे ध्यान ना देके बेसिक जो आपकी और भी पोर्शंस है उसके ऊपर भी ध्यान देना पड़ेगा आपको।
यस, tier 2 के बाद I would suggest कि एक लेटर जैसे लव ने बताया आप प्रैक्टिस करें और 5 एसे डेली पढ़ें। अगर आप tier 2 के पहले भी पढ़ सकते हैं, पर डे 1-2 एसे आप फ्री टाइम में जब भी ब्रेक ले रहे हो तो पढ़ सकते हैं ऑफ कोर्स, लेकिन आपको अभी से ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है डिस्क्रिप्टिव के लिए। आप इसके, अ, डिस्क्रिप्टिव का प्रिपरेशन tier 2 के बाद कर सकते हैं, क्योंकि जो लैंग्वेज पे कमांड है वो आपको ऑटोमेटिकली इंग्लिश की तैयारी से हो जानी चाहिए। हो जाए ये ज़रूरी नहीं है, बट हो जानी चाहिए। अगर आपकी रहेगी तो आप tier 1 और tier 2 की इंग्लिश में अच्छा स्कोर भी कर लोगे और ऑटोमेटिकली tier 3 में लिख लोगे।
सो, इसी नोट पे हम इस वीडियो को यहाँ ख़त्म करते हैं। I hope आप लोगों का tier 3 अच्छा गया होगा, क्योंकि भूकंप आ गया था, देखते हैं कितने लोग बचे कितने नहीं बचे हैं। सो, अगर अभी भी कोई क्वेरी है tier 3 को लेके तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। We will try to solve as many queries as we can.
और जो 2017 के नए एस्पिरेंट हैं उन्हें मैं सजेस्ट करूंगा अभी बस tier 1 और tier 2 पे ही फोकस करें, अभी से tier 3 के टेंशन न लें। आप best of luck for your preparation.
Okay, thank you all for watching this video.